मखदूमपुर श्री सतीश कुमार जी यहाँ उपस्थित हैं। इस जिले के लोकप्रिय जिलाधिकारी श्री ऋषि पांडे जी यहाँ उपस्थित हो चुके हैं। यहाँ हमारे डीडीसी सर श्री परितोष कुमार जी यहाँ उपस्थित हैं। एसडीओ श्री मनोज कुमार जी यहाँ उपस्थित हैं। पंकज कुमार घोष जी डायरेक्टर डीआरडीए, जिनका इस आयोजन में बहुत बड़ा सहयोग है, वो यहाँ उपस्थित हैं। और बाकी यहाँ उपस्थित हैं डॉक्टर अनंत आशुतोष द्विवेदी जी, जो हेरिटेज सोसाइटी पटना के डीजी हैं। अब हम कार्यक्रम को विधिवत रूप से विधिवत रूप से शुरू करने की आपसे अनुमति चाहते हैं। जोरदार तालियां आपकी ये बता रही हैं कि आपने इस सांस्कृतिक दीप को प्रज्वलित करते हुए काफी आनंद का अनुभव किया। अब मैं बड़े आदर के साथ मंच पर आने के लिए आवाज देता हूं, का कष्ट करें। आपकी जोरदार तालियां होनी चाहिए। यहाँ पर आज पूरा इतिहास उतर करके आया है। आपकी उपस्थिति में कुछ नया होने जा रहा है। कृपया आपका साथ चाहिए। मैं आग्रह करता हूं ईजेडसीसी के assistant director doctor Tapas Samant Rai ji से कि एमएलए Jahanabad सर को सम्मानित करने का कष्ट करें। और सर थोड़ी देर आप अभी सम्मानित हो रहे हैं Jahanabad के एमएलए कुमार कृष्ण मोहन उर्फ सुदय यादव जी, हमारे ईजेडसीसी के असिस्टेंट डायरेक्टर, और इस पूरे आयोजन के लिए जो 10 दिनों से यहाँ कैंप कर रहे हैं, ऐसे अधिकारी के हाथों यह सम्मान हो रहा है। सर आप थोड़ी देर रुकिएगा। अब मैं असिस्टेंट डायरेक्टर सर से आग्रह करता हूं कि कि एमएलए साहब जो यहाँ उपस्थित हैं मखदूमपुर के श्री सतीश कुमार जी, उनका सम्मान करने का कष्ट करें। Assistant director sir. अब मैं अब मैं अपने डायरेक्टर EZCC साहब से आग्रह करता हूं कि इस जिले के लोकप्रिय जिलाधिकारी महोदय का सम्मान श्री ऋषि पांडे जी का सम्मान करने की कृपा करें। जिलाधिकारी महोदय का बड़ा सहयोग है इस आयोजन को, तभी इस यह मूर्त रूप ले रहा है आपके सामने। यंग जिलाधिकारी बहुत सौभाग्य से इस जिले को प्राप्त हैं और बड़ा सहयोग है धरोहरों और विरासतों को बचा। डीडीसी साहब परितोष कुमार जी, डीडीसी साहब, डायरेक्टर साहब Kolkata से चल करके यहाँ आए हैं, कई दिनों की यात्रा करके इस आयोजन को सफल बनाने के लिए। डीडीसी साहब जिला प्रशासन की ओर से आपका सम्मान हो रहा है। अब मैं आग्रह करता हूं एसडीओ मनोज कुमार सर से कि कृपया आइए और डीडीसी साहब। अब मैं एसडीओ, एसडीओ सर के सम्मान के लिए डायरेक्टर डीआरडीए साहब को मैं आमंत्रित करता हूं, जिनका बड़ा श्री पंकज कुमार जी का, जिनका बड़ा पंकज कुमार घोष जी का। मैं इस सहयोग के लिए मैं असिस्टेंट डायरेक्टर साहब से अनुरोध करता हूं कि श्री पंकज कुमार घोष जी का सम्मान निश्चित रूप से होना चाहिए। आपने पूरा मार्गदर्शन किया है इस आयोजन को संपन्न बनाने में। इन गुफाएं हैं, जो विद्वान हैं वो आपको बताएंगे, लेकिन मैं आपका ध्यान आकृष्ट कराना चाहता हूं, इस जगह का संबंध द्वापर युग से है। EZCC के असिस्टेंट डायरेक्टर और जो 10 दिनों से यहाँ कैंप किए हुए हैं, ऐसे समर्पित अधिकारी के द्वारा मैडम का सम्मान हो रहा है। जोरदार तालियां बजाइए।
Could not address, address you in Hindi because my Hindi will be as like as Bangla Hindi. Always I will welcome the students who are participating here and the audiences who are who have gathered here to witness this type of program. Our two honorable MLAs here. Today, most probably, the assembly session is going to start. Therefore, I will request them, I will also request to my anchor, please hand it over the microphone to the honorable MPs. They will address and they will leave the place. Namaskar, dhanyavad.
बहुत बहुत धन्यवाद। अभी हमारे बीच श्री आशीष गिरी जी, जो पूर्व क्षेत्रीय सांस्कृतिक केंद्र के निदेशक हैं, उन्होंने अपने संक्षेप भाषण में जो संक्षेप में जो बात कही है, इस आयोजन का उद्देश्य नई पीढ़ी को उसकी विरासत से जोड़ते हुए उनमें देश प्रेम की भावना को उत्पन्न करना है। अनुरोध किया है सुदय यादव सर जी से, से अपनी बातें रखें।
धन्यवाद। सबसे पहले अद्भुत और जिसके खोज में हम लोग बराबर अपना ध्यान लगाए रहते थे कि ये जो मानव निर्मित गुफा है बराबर की पहाड़ियों में, वो विश्व के सांस्कृतिक और पुरातत्व विभाग के नज़र में जाए, इसके लिए आज जो आयोजन किया जा रहा है, हम ई जेड सी सी के तत्वाधान में आयोजित कार्यक्रम के जो निदेशक हैं, हम उनको धन्यवाद बधाई देते हैं। इस कार्यक्रम के बतौर मुख्य अतिथि Jahanabad के माननीय सांसद, हम सबों के अभिभावक श्री चंदेश्वर प्रसाद चंद्रवंशी जी यहाँ उपस्थित हैं। मखदुमपुर के लोकप्रिय विधायक भाई सतीश कुमार जी, Jahanabad के युवा ऊर्जावान जिला पदाधिकारी ऋषि पांडे जी और उप विकास आयुक्त, अनुमंडल पदाधिकारी और जिला परिषद की अध्यक्षा, सभी लोगों को हम इस सावन और सावन के पावन अवसर पर और ख़ास करके आज इस महीने का प्रथम सोमवारी भी है, हम इस अवसर पर सभी लोगों को हम ढेर सारी शुभकामना बधाई देते हैं। और यहाँ दर्शक दीर्घा में बैठे और भाई यहाँ निदेशक जी और जो उनके सहायक निदेशक के द्वारा इस कार्यक्रम को कोऑर्डिनेट करने के लिए हमारे यहाँ जिला से जो डीआरडीए के डायरेक्टर है पंकज जी को भी हम धन्यवाद देते हैं, जिन्होंने उन लोगों को सहयोग करके और इतना बढ़िया कार्यक्रम कराए। और कई जगह से, कई राज्यों से हमारे यहाँ आए कलाकार, फिर छात्र, सबको हम इस पावन अवसर पे धन्यवाद बधाई देते हैं। साथियों, सही माने में निदेशक जी ने कहा कि ये हम सब लोगों को ये जानने की ज़रूरत है, हम अपने पुरखों को और हमारे इलाके में जो भौगोलिक स्थिति है, आप जान लीजिए कि दुनिया में ये पहला मानव निर्मित गुफा जिसके बारे में बहुत कम लोग जानते हैं। आज बड़ा हम लोग मतलब खुशी में हैं कि आज ये प्रारंभ हुआ है यात्रा, जो ये पूरे देश के, पूरे विश्व के मानचित्र पे ये बराबर की पहाड़ियों की गाथा, इनमें जो कला संस्कृति और हमारे यहाँ जो गुफाएं हैं, ये पर्यटक के मानचित्र पे जुड़ेगा और यहाँ देश विदेश से लोग इसका अध्ययन करने के लिए, इसके बारे में जानकारी लेने के लिए आएंगे। और इसी बात को बताते हुए फिर से एक बार हम पूरे जिला प्रशासन से लेकर के हम ये संस्कृति मंत्रालय, भारत सरकार, आर्कियोलॉजिकल विभाग और जितने भी इसमें जुड़े हुए पदाधिकारी कर्मचारी हैं, हम सबको धन्यवाद बधाई देते हुए, चूँकि भाई आज से हमारा Bihar विधानसभा का मानसून सत्र प्रारंभ होने वाला है, हम लोग लेट हो रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद भी इस कार्यक्रम में शामिल होने की मन से हम लोग को ये इच्छा थी कि हम लोग प्रारंभ करके ही जाएं। सबको धन्यवाद, बधाई।
समय देने के लिए और अपने सुंदर विचार रखने के लिए हम धन्यवाद ज्ञापित करते हैं अपने माननीय विधायक महोदय का। अब मैं आवाज़ देने जा रहा हूं मखदूमपुर के विधायक, माननीय विधायक सतीश कुमार जी को कि आए। चूँकि आप, ये सौभाग्य की बात है कि आप इस क्षेत्र के विधायक हैं और ये धरोहर और विरासत आपके विधानसभा क्षेत्र में है।
बहुत बहुत धन्यवाद। कला संस्कृति मंत्रालय भारत सरकार के द्वारा आयोजित WonderCaves इस कार्यक्रम में बतौर मुख्य अतिथि यहाँ पर आए Jahanabad लोकसभा के क्षेत्र के हम सबके अभिभावक माननीय सांसद चंद्रेश प्रसाद चंद्रवंशी जी, इस मौके पर Jahanabad के लोकप्रिय विधायक माननीय सुदय यादव जी, जिला परिषद के चेयरमैन यहाँ पर बैठी हैं श्रीमती रानी कुमारी जी और जिला पदाधिकारी Richi Pandey ji, art and culture department के डायरेक्टर साहब और तमाम मंचासीन और यहाँ पर आए हुए आगंतुक अतिथियों का हार्दिक अभिनंदन करते हैं, ढेर सारा स्वागत करते हैं। साथियों, जैसा कि सुदय भैया ने बताने का काम किया कि जो Barabar की जो पहाड़ियाँ हैं वो पूरी पहाड़ियाँ अपने आप में एक इतिहास है। जितने भी यूपीएससी करके जो लोग आते हैं उसमें चैप्टर है Barabar की गुफाओं के बारे में पढ़ना। एनसीईआरटी के टेंथ और ट्वेल्थ क्लास के इतिहास के बुक जब आप पढ़ेंगे उस पर Barabar की गुफाओं का कवर पेज पे तस्वीर है, इसका इतना महत्व है। और ये मानव निर्मित तो गुफा है ही, लेकिन इसका बड़ा ऐतिहासिक महत्व है। ये 322 से 185 ईसा पूर्व का एक गुफा माना जाता है और सम्राट अशोक ने उस समय के आजीवक संप्रदाय के लिए गुफा का निर्माण किया था। लेकिन जितना इसका विकास डेवलपमेंट होना चाहिए आज उतना नहीं हो पाया है। आप तमाम लोग बाहर से जो अतिथि आए हैं, एक बार गुफा में जरूर जाइएगा। आप जब गुफे में जाइएगा तो ये गुफा एयर कंडीशन गुफा है। ये गर्मी में ठंडे का एहसास होता है उस गुफे के अंदर और ठंड में गर्म का एहसास होता है। इकोसिस्टम जब विकसित नहीं हुआ था, इस गुफे में इकोसिस्टम आपको सुनाई पड़ेगा, आपके आवाज़ें सात सेवन टाइम वाइब्रेट करेगी। इस गुफा का बड़ा ऐतिहासिक महत्व है।
और इसको पूरी दुनिया के मानचित्र पर लाने की जिम्मेदारी हम सब लोग की है और स्थानीय विधायक होने के नाते, एमएलए होने के नाते हमारी जिम्मेदारी ज़्यादा है। इसी जिम्मेदारी को हमारे संसद महोदय समय समय पर उठा रहे हैं और इन्होंने भी इस गुफा को वर्ल्ड हेरिटेज में शामिल करने के लिए हम लोग प्रयासरत हैं कि ये ऐसा गुफा जो दुनिया में इकलौता ऐसा गुफा है, इसको वर्ल्ड हेरिटेज में शामिल होना चाहिए, जिससे और टूरिज्म का और डेवलपमेंट हो सके, विकास हो सके। इसलिए इस गुफा को हम लोग इस लेवल पे प्रमोट करना है, किसी भारत के ही लोग नहीं, भारत में आने वाले हर एक पर्यटक इस गुफे से होकर के गुजरे, तब जाकर के इस क्षेत्र का और भारतीय संस्कृति का जो हम दुनिया में हम जो डंका बजाना चाहते हैं तभी हम बजा पाएंगे। और जिस समय पूरी दुनिया में युद्ध हो रही है उस समय बुद्धकालीन गुफा एक संदेश देगा। और इस पहाड़ी का नाम बराबर पहाड़ी है, इसका भी अतिक्रमण हो रहा है। बराबर पहाड़ी को बनाबर पहाड़ी बनाया जा रहा है, जबकि सारा इतिहास, सारा पाली प्राकृत का जब किताब पढ़ेंगे तो सारे में चर्चा बराबर पहाड़ी है, बराबर मतलब इक्वल। और शायद डॉक्टर अंबेडकर जब संविधान लिख रहे होंगे तो आर्टिकल 14 इसी पहाड़ी को ध्यान में रख करके लिखे होंगे, जिसमें every one equal before law है। तो ये यहाँ जो रहने वाले, यहाँ निवास करने वाले लोग इस गुफा के आसपास जो भी सन्यासी और सन्यासिन रहती थी वो सब बराबर थे, कोई उसमें बड़ा छोटा नहीं होता था, सबके बराबर का बोध होता था। ये चीज़ें यहाँ से निकल करके गई है। तो इस चीज़ों को हम सब लोग को प्रचार प्रसार करना है। और इसी ख्याल से आज से छः महीना पहले इस गेस्ट हाउस का उद्घाटन Bihar के उप मुख्यमंत्री और पर्यटक मंत्री तेजस्वी प्रसाद यादव जी के द्वारा किया गया है, जो आज आम लोगों के लिए सुविधा के लिए इसको खोल दिया गया है। यहाँ पर जो गवर्नमेंट के द्वारा संचालित रेस्टोरेंट है उसका भी संचालन बहुत जल्दी होने जा रहा है। यहाँ पर दो रोपवे काम स्टार्ट है, 2023 के अंत तक इसको रोपवे को कंप्लीट हो जाना है। इसके लिए भी लगातार हम सब लोग मॉनिटरिंग कर रहे हैं कि रोपवे स्टार्ट हो, कि लोगों को और सुविधा मिल सके। और शायद पूरे भारत में जम्मू कश्मीर और हिली एरिया को छोड़ करके ये Jahanabad का बराबर पहाड़ी का जो सबसे ऊंचा चोटी है, यदि उस चोटी पर जा करके हम संभावना तलाशे तो यहाँ पैराग्लाइडिंग की संभावना है। यहाँ Bihar में ही पैराग्लाइडिंग की सुविधा लोगों को मिल सकती है। इस लेवल पर सरकार को भारत सरकार को आर्ट एंड कल्चर मिनिस्ट्री को इस लेवल पर इसको डेवलप करना होगा, तभी हम समझ सकते हैं कि इसको दुनिया के मानचित्र पर हम ला पाएंगे और यहाँ से रेवेन्यू भी और उसके साथ साथ तमाम यहाँ आसपास के लोगों को बहुत सारा रोजगार मिल पाएगा और तभी सचमुच में हम भारत में अपनी डंका बजा पाएंगे। इसलिए इस तरह के प्रयास जो आज किए जा रहे हैं, इसके लिए ढेर सारी बधाई और शुभकामना देते हैं। समय अभाव है हम लोगों के साथ में, हमारा हाउस स्टार्ट हो गया है, हम लोग वहाँ पहुँचना अति ज़रूरी है। इसी वजह से हम लोग को बीच में इस कार्यक्रम को छोड़ के जाना पड़ता है, और नहीं तो इस कार्यक्रम, ये दिल वाला कार्यक्रम था, ये जब तक कार्यक्रम चलता तब तक हम यहाँ रहते आप लोग के बीच में। लेकिन अफसोस है कि हमारा हाउस आज ही से स्टार्ट हुआ है, इसलिए हमको इस क्षेत्र की जनता और Bihar के प्रति जवाबदेही निभाने के लिए हमको सदन में जाना है। बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद विधायक जी श्री सतीश कुमार जी, आपने अपनी सोच से हम सबको अवगत कराया, इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। अब हाउस के चलते जो हमारे माननीय विधायक गण यहाँ से गए, जो हमारे महत्वपूर्ण लेकिन हमारे जो चीफ गेस्ट हैं, इस आयोजन पूरे आयोजन के जो अध्यक्ष जिलाधिकारी महोदय हैं वो यहाँ उपस्थित हैं और हम लोग बहुत शांति और धैर्य के साथ इस कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हैं। बहुत हड़बड़ी का परिचय नहीं देते हुए हम चाहते हैं कि कुछ गंभीर बातें भी इस आयोजन पर हो। केवल मैं आपको ये, आप जानते हैं, मुझसे बेहतर जानते हैं, फिर भी मैं आपको बताना चाहता हूं कि प्राचीन ग्रंथों के अनुसार इस पहाड़ी का नाम द्वापर युगीन सोणतपुर, वर्तमान में यही क्षेत्र, नरेश वाणासुर दानवीर राजा बलि के ज्येष्ठ पुत्र, जिसकी पुत्री उषा का विवाह भगवान कृष्ण तथा रुक्मिणी के पौत्र एवं प्रद्युम्न के पुत्र अनिरुद्ध के अनिरुद्ध के साथ हुआ था, के नाम पर वाणावर था, जो कालांतर में बड़ावर तथा बराबर हो गया। इसका प्राचीन नाम कालटिका पर्वत है, जिसकी चर्चा पतंजलि महाभाष्य में भी है। इसका एक अन्य नाम प्रवरगिरी भी था। बुकानन ने इस पहाड़ी के मैदान को राम गया की संज्ञा दी है। यही लोमस ऋषि गुफा है बराबर में। अन्य बातें इसके बाद में कुछ कुछ हम लोग बातचीत करते चलें ताकि विचार मंथन भी होता चले और जो भारत सरकार का उद्देश्य है पूर्व क्षेत्रीय सांस्कृतिक केंद्र और Archaeological Survey of India तथा जिला प्रशासन का उद्देश्य है कि इस धरोहर और विरासत के प्रति जन जागरूकता को पैदा करना, वह काम भी होता चले। हम लोग के मंच पर एक इकलौती वक्ता उपस्थित हैं जो जिला परिषद हैं यहाँ, श्रीमती रानी कुमारी जी। उनके वक्तव्य के बिना मुझे लगता है कि यह यह सेमिनार, संगोष्ठी या जो वार्ता है वो कभी पूरी नहीं हो सकती। तो मैं बड़े आदर के साथ रानी कुमारी जी से आग्रह करता हूं कि अपने विचार रखें।
आज धर्म के स्थल पर और देवों का देव महादेव अगले बार भी कार्यक्रम में मैं इसी वचन से शुरुआत की थी, आज मैं उसी वचन से शुरुआत कर रही हूँ। मैं देवों का देव महादेव को प्रणाम करती हूँ, इस मिट्टी को मैं प्रणाम करती हूँ जो हमारे बराबर तो रखा गया है लेकिन सचमुच बराबर नहीं है। और आज मुख्य अतिथि के रूप में लोकप्रिय सांसद, हम लोग का गार्जियन चंदेश्वर प्रसाद चंद्रवंशी जी आज के कार्यक्रम में आपके केंद्र से आकर और आपकी शोभा बढ़ाने का काम किए। कल इनसे मेरी बात हुई निदेशक साहब से, मैं इनको भी धन्यवाद देती हूँ। आपके Jahanabad जिला का मॉनिटरिंग दिशा निर्देश अच्छे ढंग से चलाने वाले हमारे जिला पदाधिकारी महोदय को मैं धन्यवाद देती हूँ। इनका कार्यक्रम सराहनीय योग्य है। और हमारे पदाधिकारी, हमारे डीडी साहब, इनको मैं धन्यवाद देती हूँ। पंकज घोष जी डायरेक्टर साहब को मैं धन्यवाद देती हूँ, एसडीओ साहब को मैं धन्यवाद देती हूँ। और तमाम पदाधिकारी एवं मीडियागण हमारे क्षेत्र से Jahanabad से आए हुए तमाम श्रद्धालु एक शिव भगवान पर अपनी हार्दिक दिल से याद करने के लिए यहाँ तक पहुँचे हैं, मैं उनको भी धन्यवाद देती हूँ। हमारे राज्य से केंद्र सरकार हर एक राज्य से कलाकार को भेजे हैं। आज मुझे गर्व हो रही है कि कम से कम केंद्र सरकार की नज़र हमारे बराबर पहाड़ की गुफाओं पर आई है। मैं केंद्र सरकार को भी मैं बार बार धन्यवाद देना चाहती हूँ। आज जो बराबर की पहाड़ है, गुफा है, सचमुच हमारी धरोहर है। खास करके मैं इसी मखदुमपुर की बहू एक बेटी होने के नाते मैं गर्व से कहती हूँ और मैं सदा कहूँगी कि इस बराबर पहाड़ को बराबर अगर नज़रों से देखा जाता तो आज ऐसा दिन नहीं होता। किसी की सरकार रहे, मैं आलोचना नहीं करती हूँ, चाहे केंद्र सरकार हो या Bihar सरकार हो। जिस तरह तरह झारखंड की हर जगह हमारे के यहाँ शिव भगवान का मंदिर हो या माँ शक्ति का पीठ हो, कहीं ना कहीं एक श्रद्धालु वहाँ पर भीड़ उमड़ते हैं, हमारे के यहाँ भी भीड़ उमड़ते हैं, लेकिन इनको बराबर अधिकार नहीं दिया गया है। आज हमारा मखदूमपुर अगर सचमुच बाबा धाम जैसा और बोध गया जैसा, राजगीर जैसा वन बराबर होता तो आज जो स्थिति होती, आज रोड पर हम आ रहे थे तो सन्नाटा छाया हुआ था। आज लगता है कि हाँ हम बराबर गुफा में जा रहे हैं, हमारे जो पर्यटक है लोग लेने आ रहे हैं और ले जाकर वहाँ तक पहुँचाने का काम कर रहे हैं। ये ये सचमुच कमी है। हम हमेशा जिला परिषद के अध्यक्ष के नाते मैं अगले बार भी बोली थी कि अगर हमारी सरकार, चाहे Bihar सरकार, केंद्र सरकार, अगर एक बार नज़र खोल देंगे कि बराबर की भी कोई गुफा है, इसमें शिव जी का वास है, हमारे पूर्वज का वास है, हमारी धरोहर है, हमारी जो Jahanabad की बहुत बड़ी एक धरोहर, एक पहचान है, अगर इस पर अगर सचमुच केंद्र सरकार जो है और जगह से Bihar सरकार इतने रुपया खर्च करके अगर पर्यटक बना रहे हैं तो मेरे के यहाँ भी ज़रूरत है। और अगर हमारे तीन जो दो विधायक चले गए, एक नहीं थे, इस सदन में बैठते हैं, मैं तो आग्रह करूँगी कि सदन के माध्यम से इसको बढ़िया पर्यटक बनाया जाए। आप प्रोसीडिंग में डाल दीजिए, यहाँ से केंद्र सरकार तक जाएगी, निश्चित है आपका बात को केंद्र सरकार सुनेगी। जहाँ जहाँ ज़रूरत होती है वहाँ वहाँ हमारी प्रतिनिधित्व करने की जो क्षमता होती है, लोग आगे बढ़ते हैं। और जो कमी होती है, इसी चाहे विधानसभा हो, चाहे कोई सदस्य, चाहे कोई बैठक होती है, उसमें अपने क्षेत्रीय का अधिकार अपने प्रोसीडिंग के माध्यम से भेजा करते हैं। हमारे गार्जियन हमारे लोकसभा का नेतृत्व कर रहे हैं, खास करके Jahanabad. मैं अनुरोध करूंगी कि आप कम से कम एक बार इसके बारे में अगर सोच लीजिएगा तो आपका जो आने वाला दिन सदा लोग Jahanabad आपके नतमस्तक होंगे, आपको सदा याद करेंगे कि कोई हमारे के यहाँ एमपी आए तो यहाँ जीर्णोद्धार करके गए और जो हमारी कमियाँ थी उसको पूरा करके गए। मैं अपने गार्जियन से अनुरोध करती हूँ कि जब लोकसभा चले इस प्रोसीडिंग में ज़रूर लिखा के भेजा करे, ताकि हमारी जो जो कमी है उसको बजाबते आप एक नंबर दे के हमारी कमियां को प्रोसीडिंग में लिखा दीजिएगा, तो वहाँ से निश्चित है जो पास होकर आएगी और हमारा अधिकार हमारा चाहे राज्य सरकार हो या केंद्र सरकार हो निश्चित मिलेगी। और यहाँ जो जितने भी तमाम हमारे श्रद्धालु आए हुए हैं, मैं कहूँगी कि इतने श्रद्धालु तो कम है, हम चाहते थे कि हमारे बराबर पहाड़ पूरा बराबर हो जाता। और हमारे जो जितने कलाकार हैं, एक दो राज्य से आए हैं, मैं तो कहूँगी पूरे राज्य से आवे, हमारे भारत के कोने कोने से हमारे कलाकार बराबर पहाड़ में आके हमारी इस धरोहर का शोभा बढ़ावे, तब एक जीने का और राजनीति करने का अलग आनंद आएगा कि एक पहचान बनेगी Jahanabad. ऐसे भी पहचान विश्व का एक अनोखा जो हमारा ज़िला है, सब कोई जानता है जहानाबाद के ज़िले के बारे में। अब चाहे चाहे जिस रूप में देखें, लेकिन जहानाबाद कहीं भी जाइएगा तो जहानाबाद के लोग कहेंगे कि मैं जहानाबाद से हूँ, तो एक बार ज़रूर चौंक के देखता है। इसलिए मैं चाहती हूँ कि इस तस्वीर को और हमारे बराबर की गुफाओं को इतना बेहतरीन बना दिया जाए कि हमारे लोग कहने के लिए मजबूर हो जाए कि हमारा बराबर जो है बहुत बड़ा धरोहर है, और इस धरोहर से हम निकल के आए हैं। हम अपने दूसरे राज्य में जाकर गर्व से कहें, दूसरे देश में जाकर हम अपने गर्व से कहें कि मैं वैसे जगह से आता हूँ या आती हूँ जहाँ मेरी बराबर गुफाएं में आज इतना हमारी जो पहचान मिली है, जो सरकार हमारी व्यवस्था है, जो अभी कमी है, रोड की कमी है, बहुत कमी है, कुछ नहीं है, धीरे धीरे बनेगा। आज मैं जब ये निदेशक साहब फ़ोन किए तो मुझे गर्व हुआ कि धीरे धीरे केंद्र सरकार भी इसके बारे में सोच रही है। इसके लिए मैं बहुत खुश हुई। मैं निदेशक साहब से मैं बात की कि मैं यहाँ बहू के नाते आपसे मैं अनुरोध करूँगी किसी तरह हमारे कार्यक्रम में और बढ़ चढ़ के हिस्सा लें और जहानाबाद का जो धरती है उसको उपजाने का काम करे। इसी के साथ आए हुए हमारे कलाकार, हमारे श्रद्धालु, हमारे पदाधिकारी, मैं आज सोमवारी प्रथम दिन है, मैं पूजा करके लेट से आई, इसके लिए क्षमा मांगती हूँ। मैं भी झारखंडी बाबा के यहाँ गई थी पूजा करने तो लेट हो गई, इसलिए सावन की पहली सोमवारी को मैं तहे दिल से धन्यवाद देती हूँ और कहती हूँ कि आप लोग एक एक कदम आगे चलें और आपकी जनता आपके साथ रहेगी। धन्यवाद।
यहाँ इस तरफ से आइए। परिषद की माननीय अध्यक्ष अभी सामने बैठी थी दर्शकों में, हम स्वागत करते हैं मंच पर जहानाबाद की सिविल सर्जन सादा खातून उस्मानी जी का। और कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हुए अभी हमारे विधायक जी ने चर्चा की कि सिविल सर्विस की परीक्षाओं में बराबर की पहाड़ी हो या सीबीएसई की किताबों में हो, यह माना जाता है कि एक गहन अध्ययन करके कोई व्यक्ति भारतीय प्रशासनिक सेवा में आता है। मुझे लगता है कि हम तमाम लोगों से कुछ ज़्यादा ज्ञान, खास करके जिलाधिकारी होने के चलते भी या एक प्रतिभावान देश का गौरव आईएएस होने के चलते, श्री रिचि पांडे जी को मैं बड़े आदर के साथ बुलाना चाहता हूं। हालांकि परंपरा है कि अध्यक्ष को हम बाद में बुलाते हैं, लेकिन मुख्य अतिथि महोदय के पहले हम बुलाना चाहते हैं, क्योंकि हमारे मुख्य अतिथि महोदय संसद सदस्य हैं, माननीय हैं और ज्ञान वृद्ध हैं। तो बड़े आदर के साथ जिलाधिकारी महोदय से अनुरोध करते हैं कि आएँ और आज अपना संदेश दें कि ताकि ये पीढ़ी जो है, नई पीढ़ी जो है, अपनी धरोहरों के प्रति वह उसका जो कर्तव्य है वो क्या करे क्या न करे। आपकी जोरदार तालियां जिलाधिकारी महोदय के लिए।
आयोजित WonderCaves के इस दो दिवसीय कार्यक्रम में सबसे पहले तो मैं माननीय सांसद श्री चंदेश्वर प्रसाद सर का स्वागत करना चाहूँगा और आभार प्रकट करना चाहूँगा कि सर ने अपने व्यस्त कार्यक्रम से समय निकाल के आज के कार्यक्रम की अध्यक्षता हेतु अनुमति प्रदान की। अ, साथ ही आज के इस कार्यक्रम में उपस्थित जिला परिषद की माननीय अध्यक्षा श्रीमती रानी कुमारी जी, यहाँ पर उपस्थित डायरेक्टर EZCC Shri Ashish Giri ji, यहाँ पर उपस्थित DDCC साहब, सिविल सर्जन मैडम, SDO साहब, डायरेक्टर DRDA, यहाँ पर उपस्थित तपस जी, सहायक निदेशक EZCC, यहाँ पर उपस्थित सृष्टि प्रिया, जिन्होंने इस कार्यक्रम के आयोजन में महत्वपूर्ण योगदान दिया, और साथ ही यहाँ पर उपस्थित सभी गणमान्य व्यक्ति, यहाँ पर उपस्थित सभी आयोजक, सभी कलाकार, मीडिया के बंधुगण एवं यहाँ के जिलावासियों, ये अपार हर्ष का विषय है कि इस प्रकार का ये जो कार्यक्रम है आयोजित किया गया है। और जैसा कि आप जानते हैं कि आज सावन का पहला सोमवारी है, तो ये बहुत ही पावन तिथि का ये चयन किया गया है। और मैं समझता हूँ कि जो हमारा बारा बराबर का ये पर्यटन क्षेत्र है, उसका कायाकल्प जो हम लोग को सुधारना है, उसके लिए आज ये बहुत ही एक महत्वपूर्ण तिथि है। और जिस प्रकार से ये दो दिवसीय कार्यक्रम का आयोजन किया गया है, जिसमें विभिन्न प्रकार की प्रतियोगिताएं हैं, फोटो आर्ट एग्जीबिशन है, हेरिटेज वॉक है, तो इस प्रकार से जो जन जागरूकता लाने की आवश्यकता है, क्योंकि जैसा कि पूर्व के वक्ताओं ने बताया कि एक बहुत ही महत्वपूर्ण सांस्कृतिक धरोहर है, न केवल हमारे ज़िले की या राज्य की, ये पूरे देश की एक महत्वपूर्ण सांस्कृतिक धरोहर है। और आप लोगों को जान के हर्ष होगा कि हाल ही में जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने इसको महत्वपूर्ण अपनी जियो हेरिटेज साइट में भी इसको चिन्हित किया है। और साथ ही साथ अब हम लोगों के द्वारा भी प्रयास किया जा रहा है और साथ ही Archaeological Survey of India के द्वारा भी प्रयास किया जा रहा है कि इसको यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट में भी सम्मिलित किया जाए। तो मैं चाहूँगा कि हम लोग इस दिशा में जो भी प्रयास कर सकें, उसके लिए हर संभव प्रयास हम लोग हर अपने स्तर से करें, क्योंकि सबके सामूहिक समर्थन से और उनके योगदान से ही ये संभव हो पाएगा। और आप लोगों को ये जानकारी होगी कि सावन के महीने में यहाँ पे लगभग आठ से दस लाख श्रद्धालु यहाँ पे आते हैं जुलाई अगस्त महीने में। और साथ ही अक्टूबर से मार्च में जो हमारा गया में जो पर्यटक आते हैं, अंतर्राष्ट्रीय सैलानी आते हैं, श्रद्धालु आते हैं, तो अगर इसको हम एक बेहतर पर्यटक क्षेत्र की तरह विकसित करें तो यहाँ पे बहुत ही असीम संभावनाएं हैं। यहाँ पे राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय सैलानी और जो हमारे श्रद्धालु हैं वो आ सकते हैं और उसके लिए हम लोगों को कुछ प्रयास कर रहे हैं। और जैसा कि पूर्व में विधायक जी ने बताया कि यहाँ पे ये अतिथिशाला है और इसका भी उद्घाटन किया गया इस धर्मशाला का, और साथ ही साथ यहाँ पे रोपवे के निर्माण का कार्य भी चल रहा है। दो अलाइनमेंट में हमारा अभी हथियाबोर अलाइनमेंट में काम चल रहा है, आगे पतालगंगा के अलाइनमेंट में भी कार्य होना है। और इसके साथ ही जो हमारा यहाँ पे महत्वपूर्ण बाबा सिद्धेश्वरनाथ जी का मंदिर है, उसके विकास के लिए भी हम लोगों ने लगातार पर्यटन विभाग से हम लोग संपर्क करते हैं और उसके लिए भी एक डीपीआर तैयार किया गया है जो विभाग में समर्पित किया गया है। और हम समझते हैं कि वहाँ पे जो मौलिक सुविधाएं, आधारभूत संरचनाएं, उनके निर्माण की आवश्यकता है, उस दिशा में भी कार्य चल रहा है। चाहे वहाँ पे यात्री शेड हो, चाहे वेटिंग शेड हो, चेंजिंग रूम हो, शौचालय हो, लाइटिंग की व्यवस्था हो, क्योंकि बहुत सारी व्यवस्था है जो जो कि हम लोग श्रावणी मेला के समय अस्थायी रूप से यहाँ पे करते हैं। और जितनी यहाँ पे हमारी, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि WonderCaves का कार्यक्रम है, तो मैं समझता हूँ कि हमारी जो बराबर गुफाओं की ये महत्वपूर्ण चार गुफाएं हैं और नागार्जुनी केव्स हैं जो तीन, तो इनसे ज़्यादा वंडरफुल केव्स तो मैं मेरे हिसाब से पूरे देश में या दुनिया में नहीं है, क्योंकि ये हमारी सबसे पहली मानव निर्मित रॉक कट केव्स हैं और ये लगभग 323 ईस्वी में, में वर्ष में इनका निर्माण हुआ था। और जो मौर्य काल में इसका उपयोग जो आजीविका समुदाय के लोगों के द्वारा किया जाता था, और यहाँ पे आते ही एक अलग ही अलौकिक एवं आध्यात्मिक अनुभव होता है। तो मैं समझता हूँ कि इसके लिए हम लोग को जो भी सहयोग कल्चर मिनिस्ट्री से चाहिए या Archaeological Survey of India से चाहिए या ई ज़ेड सी सी से चाहिए, तो हमारा अनुरोध होगा कि हम लोग यही प्रयास करते हैं कि यहाँ पे इसी प्रकार के हेरिटेज वॉक का हम लोग आयोजन लगातार कर सकें। साथ ही साथ यहाँ पे अगर कोई laser show, light and sound show और मेडिटेशन के लिए योगशाला हमारे जो बराबर की गुफा है उसके पीछे वहाँ पे पर्याप्त हमारे पास जगह भी उपलब्ध है, अगर वहाँ पे हम लोग स्थायी रूप से मेडिटेशन सेंटर के रूप में वहाँ पे उसको विकसित करें। और साथ ही पर्यटन विभाग से भी हम लोग लगातार अनुरोध करते हैं कि यहाँ पे हम लोग के पास अच्छे गाइड्स की भी आवश्यकता है, जिससे जितने ज़्यादा यहाँ पे गाइड होंगे वो यहाँ की जो ऐतिहासिक धरोहर है, यहाँ की जो पूर्व की गाथा है, गौरव गाथा है, उसको बताने में उनका सहयोग रहेगा, जिससे यहाँ के की ओर जो श्रद्धालु हैं और सैलानी हैं उनका ध्यान आकृष्ट होगा, वो आकर्षित होंगे। और साथ ही इस बार हम लोग जो श्रावणी मेला का आयोजन कर रहे हैं, इसमें हम लोग एक डॉक्यूमेंट्री का भी निर्माण कर रहे हैं, जिससे हम लोग श्रावणी मेला का और बराबर की गुफाओं का व्यापक प्रचार प्रसार करें।
तो इस प्रकार से हम लोग, और साथ ही हम लोगों ने अभी लघु सिंचाई विभाग को भी निर्देश दिया है कि जो पताल गंगा के पास एक पूर्व में नौका विहार चलता था, वहाँ पे एक सूखी हुई वहाँ पे झील है, तो उसका कैसे हम लोग उस, उसका जीर्णोद्धार कर सकते हैं, उसके लिए हम लोगों ने लघु सिंचाई विभाग को कहा है, उसके लिए टेक्निकल फीजिबिलिटी रिपोर्ट बनाएं। तो इस प्रकार से हम लोग यही चाहते हैं कि आने वाले समय में जो बराबर के जो ऐतिहासिक धरोहर है और जो गौरव गाथा है उसको हम आगे लेके जाएं और उसको एक भारत और एवं अंतर्राष्ट्रीय मानचित्र पे एक महत्वपूर्ण पर्यटकीय क्षेत्र की तरह हम लोग इसको विकसित करें। धन्यवाद।
हृदय से आभार जिलाधिकारी महोदय का हूँ, जिनकी प्रतीक्षा हम लोग बहुत देर से कर रहे थे। आप इस क्षेत्र के माननीय सांसद हैं, आपकी आवाज़ लोकसभा में गूंजती है। साथ ही Bihar सरकार में भी आपका बड़ा प्रभाव है। मैं व्यक्तिगत रूप से कहना चाहता हूं कि सात दस दिनों पहले मैंने माननीय मुख्यमंत्री जी के साथ एक बहुत अच्छी तस्वीर हिंदुस्तान में देखी थी। मुझे लगता है कि माननीय सांसद महोदय निश्चित तौर पर अपने, अपनी इस धरोहर के लिए और हम सबके लिए अपनी बुलंद आवाज़ उठाएंगे। और देखा जाए, एक बात मैं बीच में आपसे कहना चाहता हूं, किसी ने धरोहर की बात करते हुए यह बात कही कि धरोहर को इसको बढ़ाना नहीं है, धरोहर का विकास क्या करना है, धरोहर को बचा लेना है। और बचाने का सबसे बड़ा साधन है कि लोगों को अपनी, अपनी हेरिटेज के प्रति उनको जागृत कर दिया जाए, उनको बता दिया जाए कि यह तुम्हारा गौरवशाली अतीत है और इस वर्तमान में तुम उसकी रक्षा करके अमरत्व को प्राप्त कर सकते हो। यही बहुत बड़ा सहयोग होगा। तो बड़े आदर के साथ आप सबकी ओर से, इस पूरे आयोजन समिति की ओर से, इस आयोजन के मुख्य अतिथि और लोकसभा में इस क्षेत्र का मान ऊंचा करने वाले माननीय सांसद श्री चंद्रदेव प्रसाद चंद्रवंशी जी से मैं निवेदन करता हूं कि आएं और अपने विचार रखें। चंदेश्वर, क्षमा कीजिएगा, चंदेश्वर प्रसाद चंद्रवंशी जी।
इसको पढ़िए आप, देखिए हम मुख्यमंत्री जी को लिखा था उन्नीस में लिखा।
जी, बहुत अच्छा।
सावन के महीने में और बाबा भोले का नगरी कहा जाए मगध के लिए, बराबर के इस स्थान पर आयोजित इस कार्यक्रम के आयोजनकर्ता और भारत सरकार के संस्कृति मंत्रालय के निर्देशक आदरणीय आशीष कुमार गिरी जी, यहाँ उपस्थित सहायक निर्देशक आदरणीय तापस सामंत राय जी, यहाँ चले गए अभी हमारे माननीय इस क्षेत्र के लोकप्रिय विधायकगण, चूँकि उन लोगों को जाना था, विधानसभा आज ही से शुरू है। यहाँ उपस्थित Jahanabad जिले के लोकप्रिय जिला अधिकारी, यहाँ उपस्थित Jahanabad जिला के जिला परिषद की अध्यक्षा रानी जी, यहाँ उपस्थित जिले के सभी पदाधिकारीगण और भारत सरकार के जो आए हुए यहाँ पदाधिकारी हैं, जो इस कार्यक्रम को सफल बनाने में दस दिनों से लगे हैं, हम उनको हृदय से धन्यवाद देते हैं। यहाँ कार्यक्रम में उपस्थित जनता दल यू के वरिष्ठ नेता जेपी चंद्रवंशी जी, मुरारी यादव जी, मुन्ना जी, अवधेश शर्मा जी, गुड्डू मलिक जी, मनोज चंद्रवंशी जी, मुकेश जी और यहाँ उपस्थित सभी बाहर से आए हुए कलाकारगण, मीडिया के प्रभारीगण और तमाम उपस्थित इस क्षेत्र से आए हुए सज्जनों, माताओं, बहनों, आप लोग सब जानते हैं इस बराबर के महत्व के बारे में। सबसे बड़ी बात है कि बराबर में जो गुफाएं बनी हैं उसकी संरक्षण के लिए भारत सरकार के द्वारा यह कदम जो उठाया गया है, इसके लिए हम भारत सरकार के इस मंत्रालय को धन्यवाद देते हैं। और इस क्रम में हम आपको बताना चाहते हैं कि इसके विकास के लिए 2019 में आदरणीय मुख्यमंत्री जी से हम आग्रह किया था। उस पत्र का कॉपी अभी हम जो संचालन कर रहे थे मंच का, उनको हम पढ़ने के लिए दिया है। 2019 में ही हम इस क्रम में नीति आयोग के जो चेयरमैन थे, जो इन सब बातों का ध्यान रखते थे और इस तरह के क्षेत्रों का विकास पर काम करते थे, उनसे जाकर के पर्सनली हम मिले थे। उनके साथ फोटो भी है हमारे पास। नीति आयोग के चेयरमैन जो थे उनसे मिल कर के और आग्रह किया था हम कि बराबर को विकसित किया जा सकता है और स्टेट गवर्नमेंट के पास इतना साधन नहीं है कि इस तरह का विकास कर सके। तो हम आग्रह किया था कि बुद्ध सर्किट से इसको जोड़ा जाए और बोध गया, राजगीर और बराबर को लिंक किया जाए और यहाँ इस तरह का विकास किया जाए जिससे कि यहाँ आबादी भी का बसावट भी बढ़े और पर्यटक का रुझान भी यहाँ बढ़े। इसके लिए हमने आज नहीं, 19 में ही हम जीत के पार्लियामेंट गए थे और उसके बाद पहला काम का प्रयास हमने किया था इसके विकास के लिए। और उसके अलावे आपको हम बताना चाहते हैं कि बराबर भारत सरकार के संस्कृति मंत्रालय को हम पत्राचार करते रहे हैं इसके लिए, और वो चिट्ठी तो हम नहीं ला सके, लेकिन इधर फिलहाल ही में भारत सरकार के मंत्रालय, संस्कृति मंत्रालय से हमको पत्र प्राप्त हुआ है, आदरणीय मंत्री जी का चिट्ठी प्राप्त हुआ है, राजगीर के समस्या से संबंधित है। राजगीर में जरासंध जी के अखाड़ा जो है उसके विकास के लिए भी हम करीब 10 चिट्ठी अब तक हम मंत्री को लिख चुके हैं और उनका जवाब भी आया है। एक सप्ताह पहले भी एक, एक जवाब आया है और उसमें पूरे आश्वासन के साथ लिखा गया है कि हम Bihar के जितने भी सांस्कृतिक धरोहर हैं और पुराने अस्तित्व जो हैं उसके विकास के लिए कृत संकल्प है, यही लैंग्वेज है। तो हम लोग चाहते हैं कि किसी भी सूरत में बराबर का जो गुफा है उसका विकास हो और उसके विकास के लिए सबसे ज़रूरी है कि यहाँ जितना ज़्यादा से ज़्यादा विश्व स्तर के पर्यटक यहाँ आवें, क्योंकि इस तरह का गुफा जो हस्त निर्मित है और ऐसे मटेरियल से बना हुआ है, उस समय आप अंदाज कीजिए कि किस तरह का डेवलपमेंट उस समय के लोगों के मन में था और किस तरह का ब्रेन था कि उस तरह का गुफा का निर्माण किया गया कि जिसमें आप पढ़ भी सकते हैं और कोई दिक्कत भी आपको नहीं हो सक-, हो सकता है, आप साधना भी कर सकते हैं, किसी तरह का समस्या भी आपको नहीं हो सकता है। तो हमको लगता है कि वैसे जितने भी पुराने अस्तित्व बचे हुए हैं देश में, सब पर भारत सरकार ध्यान दे रही है, लेकिन यहाँ थोड़ा हम डायरेक्टर साहब से कहेंगे कि इस पर थोड़ा विशेष ध्यान देने की ज़रूरत है। वैसे तो हम आपसे आग्रह करेंगे कि हमारी कहीं भी ज़रूरत हो हमको याद कीजिएगा, निश्चित रूप से हम आपके सहयोग में खड़ा रहेंगे। और अभी 20 तारीख से फिर पार्लियामेंट शुरू होने जा रहा है, हम इसमें भी बराबर के विकास के लिए अपनी बात क्वेश्चन के माध्यम से या जीरो आवर में निश्चित रूप से उठाने का काम करेंगे। आपसे इतना ही आग्रह है कि आप थोड़ा विशेष अपना अभिरुचि लीजिएगा तो बहुत दिक्कत नहीं होगा, बहुत जल्दी इसका विस्तार हो जाएगा। रानी जी बोल रही थी, हमसे आग्रह कर रही थी, तो हम आपको आश्वस्त करते हैं कि Jahanabad क्षेत्र के विकास के लिए किसी भी, भी विभाग से संबंधित हो, हर विभाग से संबंधित या राज्य सरकार से जुड़ा हो या भारत सरकार से जुड़ा हो, हम हर सरकार से इसके बारे में पत्राचार, आग्रह और मिल करके पर्सनली रिक्वेस्ट करते रहे हैं। रोड का क्षेत्र हो, आहर पैन का समस्या हो या हॉस्पिटल का समस्या हो, स्कूल कॉलेज का समस्या हो या फिर आपके पुरातत्व से संबंधित जितनी भी बातें हों, सबों पर मेरा पत्राचार हुआ है और उसका सब का डिटेल्स हमारे पास है। तो हम बराबर इसके लिए चिंतित रहते हैं कि Jahanabad में ज़्यादा से ज़्यादा विकास हो और हमको लगता है कि आज इस कार्यक्रम के माध्यम से इस क्षेत्र के लोगों को, जितना लोग यहाँ उपस्थित हैं, उन, उन लोगों से हम आग्रह करेंगे कि इसका चर्चा होना चाहिए, इसकी चर्चा गांवों में होनी चाहिए, क्योंकि हम लोगों का भी दायित्व बनता है कि ऐसे धरोहरों का समुचित विकास जल्दी से जल्दी हो, उसमें यहाँ के स्थानीय लोग जो यहाँ बसते हैं उनके कार्य पद्धति में सुधार लाने की ज़रूरत है। ये मेरा आग्रह होगा कि यहाँ जितने लोग उपस्थित हैं, यहाँ से अगल-बगल के गांव के रहने वाले लोग हैं, उनको भी जागृत करें कि यहाँ आपका व्यवहार अगर बदलेगा, आप व्यवहार कुशल होंगे तो लोग भरोसे के साथ यहाँ आएंगे और यह बना हुआ जो है विश्रामालय, बाहर से लोग विदेश से आएंगे तो रुकेंगे भरोसा और विश्वास के साथ, तो निश्चित रूप से विकास होगा। और जिलाधिकारी महोदय, डीडीसी साहब, एसडीओ साहब, सिविल सर्जन महोदया सब यहाँ बैठी हुई हैं। हमको लगता है कि जैसे पदाधिकारियों का यहाँ अभी पदस्थापन है, निश्चित रूप से Jahanabad का सर्वांगीण विकास होगा, क्योंकि सब लोग बहुत एक्टिव हैं, उसमें हम लोगों का सहयोग की ज़रूरत है। हम यही आग्रह करेंगे कि इस कार्यक्रम को बढ़िया से आप लोग देखिए, समझिए और इसके गुणों को अपने लोगों के बीच में प्रसारित कीजिए, प्रचारित कीजिए। यही आग्रह और विनती के साथ मैं अपनी बात समाप्त करता हूं। धन्यवाद। जय हिंद।
बहुत बहुत धन्यवाद माननीय सांसद श्री चंदेश्वर प्रसाद चंद्रवंशी जी। आपने अपनी संकल्पनाओं को प्रस्तुत किया। संसद में निश्चित तौर पर इस धरोहर और विरासत को बचाने की आवाज़ उठेगी, हमें यह पूरा विश्वास है। साथियों, विद्वानों का आदर हमारी संस्कृति है। हमारे मंच पर एक ऐसे विद्वान बैठे हैं जिन्होंने हेरिटेज सोसाइटी बनाकर और पूरे Bihar में जो भी धरोहर और विरासत हैं उनके डॉक्यूमेंटेशन का, माने शोध, प्रलेखन और प्रकाशन का कार्य किया है, बहुत महती कार्य किया है। हमने उनसे अनुरोध किया था कि बराबर की पहाड़ियों पर आपका जो, आपकी जो फिल्म है उसको हम प्रदर्शित करना चाहते हैं, जिसे हम अगले चरण में आपके सामने प्रदर्शित भी करेंगे। मेरा आशय डॉक्टर अनंत आशुतोष द्विवेदी जी से है। मैं बड़े आदर के साथ उनसे अभी के लिए आग्रह करता हूं कि दो तीन मिनटों में हम आपका सदुपयोग अभी करना चाह रहे हैं, लेकिन आपको हम लोग लेकर गुफा के पास भी जाएंगे, जहां बच्चों को आप उसके इतिहास से परिचित करवाएंगे। तो आपकी जोरदार तालियों के साथ विषय के विद्वान डॉक्टर अनंत आशुतोष द्विवेदी जी।
नागेंद्रहाराय त्रिलोचनाय भस्मांगरागाय नमः शिवाय नित्याय शुद्धाय दिगंबराय तस्मै नकाराय नमः शिवाय। सर्वप्रथम आप सभी को श्रावण मास की प्रथम सोमवारी की हार्दिक शुभकामनाएं। सम्मानित मंच और दर्शक दीर्घा में बैठे सभी अतिथिगण, गणमान्य अतिथिगण, कलाकार, विद्यार्थी, शोधार्थी और मीडिया बंधु, आप सभी को सर्वप्रथम प्रणाम निवेदित करता हूं। जैसा एंकर महोदय ने बताया कि दो तीन शब्दों में ही अपनी बातों को रखना है, तो मैं तो बराबर नागार्जुन ये पूरे Bihar की गुफाओं के ऊपर एक लंबी रिसर्च बुक लिखी है और Bihar में लगभग 2000 से ज़्यादा हेरिटेज विलेजेस का हमने डॉक्यूमेंटेशन करने का कार्य किया है, विलेज टू विलेज सर्वे करके। जिलाधिकारी महोदय भी यहाँ बैठे हुए हैं, पिछली मुलाकात हम लोगों की हुई थी। तो Jahanabad जिले से ही संबंधित लगभग डेढ़ सौ ऐसे गांव हैं जो धरोहर स्थल है, उसके ऊपर अपना काम किया है। जैसा मैं इस बराबर के इम्पोर्टेंस के बारे में एक मिनट में आपको बताऊं कि जिस तरह से नालंदा को कई गांवों को का गोद प्राप्त था, कई गांवों का डोनेशन प्राप्त था, वैसी ही कुछ खास स्थिति बराबर के बारे में भी थी। बराबर थर्ड सेंचुरी बीसी का इंडियन सबकॉन्टिनेंट का इकलौता मैनमेड केव है और इसी से इंस्पायर होके, इसी से प्रेरणा लेके, इसी Bihar की धरती, मगध की धरती से प्रेरणा लेके अजंता, एलोरा, एलिफेंटा जैसी तमाम गुफाएं भारत में और भारतीय उपमहाद्वीप के अलग-अलग देशों में बनी। तो इस जगह को, इस बराबर को उस कालखंड में क्या उस अन्य गांव बसते थे कि सिर्फ यहाँ पर योगी और तपस्वी और आजीवक संप्रदाय के साधु संत ही रहते थे? ऐसी बात नहीं है। उस कालखंड में भी आसपास के अलग-अलग दूरी पर अलग-अलग गांव बसे हुए थे जो थर्ड सेंचुरी बीसी में थे। और मुझे लगता है कि मेरे शोध के अनुसार लगभग तीन दर्जन से ज़्यादा ऐसे गांव हैं इस 40-50 किलोमीटर की परिधि के अंदर, जो इस बात को प्रमाणित करता है कि उन गांवों के माध्यम से बराबर नागार्जुन की गुफाओं में रह रहे भिक्षुओं का भरण पोषण का कार्य होता था। इस, इस गुफा में वैसी कई आ, लिपि में, अलग-अलग कालखंड के लिपि में अभिलेख है। एक अभिलेख में उसके बारे में मैं आपको बताऊं, उसमें लिखा हुआ है आचार्य श्री योगानंद सिद्धेश्वर। जड़ा इस जस्ट सेवन सेंचुरी एडी में लिखा हुआ लेबल इंस्क्रिप्शन है। उसमें कहता है कि योगानंद नाम का कोई आचार्य है जो सिद्धेश्वर मंदिर को प्रणाम करता है, सिद्धेश्वर नाथ मंदिर को। तो इस, इससे इस बात की प्रमाणिकता होती है कि सातवीं सदी में वह स्ट्रक्चर हमारा जो टॉप में है, जहां श्रावण मास में लोग पूजा करने जाते हैं, वह मंदिर बन चुका था। इस तरह से कई सारे अभिलेख हैं जिसके बारे में हम तमाम आप लोगों के साथ जाएंगे, कुछ जानेंगे, सीखेंगे, हेरिटेज वॉक में वहाँ विस्तार से बातचीत करेंगे। तो मैं अपनी बातों को यहीं विराम देता हूँ। इस यह अवसर प्रदान करने के लिए ईजेडसीसी जिला, जिला प्रशासन और Survey of India को बधाई देता हूँ, धन्यवाद करता हूँ। बहुत बहुत नमस्कार।
बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर द्विवेदी। आपके भीतर जो बातें हैं हम सुनना चाहते हैं और उसका उपयोग भी करेंगे आज। अब इसके पहले कि डीडीसी साहब धन्यवाद ज्ञापित करके और रैली का मार्ग प्रशस्त करें, उससे पहले मैं चाहूँगा कि हमारे जो EZCC के डायरेक्टर साहब हैं, एक दो शब्दों में, बहुत कम शब्दों में बताएं कि सर कि आगे क्या करना है और किन-किन राज्यों के कलाकार यहाँ पहुँचे हैं।
माननीय सांसद जी, आपने जो निर्देश दिए हैं वो हमारे लक्ष्य है, क्योंकि हमारा ये प्रोग्राम, ये आज़ादी का अमृत महोत्सव उद्घाटन का जो प्रोग्राम उसके हिस्सा है। हम Ministry of Culture टारगेट रखे हुए कि 2035 तक हमारा देश ईस्ट एशियन कंट्री का कल्चरल हब बन जाए। हम आज़ादी का अमृत महोत्सव पालन कर रहे हैं। अमृत महोत्सव के जो सूची, उसमें संस्कृति का विकास के लिए बहुत सारी योजना बनाए हैं। इस योजना के अंतर्गत ये फोर्ट एंड केव की प्रोग्राम, फोर्ट एंड केव सिर्फ हमारे देश की वंडर कल्चरल हेरिटेज नहीं है, बहुत सारे फोर्ट एंड केव के साथ हमारे देश की जो जितना सारी योद्धा थे स्वाधीनता युद्ध में, उनका बलिदान के इतिहास भी लगे हुए हैं। हम संस्कृति मंत्रालय आज़ादी की अमृत महोत्सव काल में ही हमारा देश को G20 का प्रेसिडेंसी मिला है। ये हमारा सभी नागरिकों, नागरिकों का गर्व की बात है। इस गर्व से हम हर स्टेट में जितने सारी कल्चरल हेरिटेज है, जितने सारी वंडर है, जितने सारी अलिखित इतिहासों का उपादान है, सभी को विकास करने के लिए सारे देश में हमारे तरह सात सांस्कृतिक क्षेत्र है, उनके द्वारा ये आयोजन आयोजित कर जा रहा है। तो आज इस Jahanabad में हम उड़ीसा से, बंगाल से, Bihar से, झारखंड से बहुत सारे आर्टिस्ट लोगों को इधर इकट्ठा करके हमारे जो कंपोजिट आर्टिस्टिक वैल्यू उसको दो दिनों में इस WonderCaves की प्रोग्राम में उपस्थित करेंगे और इसके बारे में हम एक किताब पब्लिश करेंगे। उस किताब में जितना सारी प्रोग्राम, सिर्फ प्रोग्राम नहीं, ये जो हमारा WonderCaves की हिस्ट्री, इसका आपको मालूम होगा शायद, ये इसका अंदर में जो लिपि लिखा हुआ है ना, इंस्क्रिप्शन, ये मौर्य राजत्व के समय में, और हमारे जो बौद्ध और जैन जितना सारी सन्यासियों ने उधर पार्टिसिपेट किए थे, शायद उनका भी कुछ चिन्ह उधर लगे रही है। इसीलिए आज जब हम जी ट्वेंटी का प्रेसिडेंसी कर रहे हैं इंडिया, तब हमारी सांस्कृतिक विकास के लिए हमारे ये योजना आप सभी को लिए और सभी, सभी का साथ जुड़ के हम मनाएंगे। धन्यवाद, नमस्कार। मेरा हिंदी क्षमा कर दीजिएगा।
बहुत बहुत धन्यवाद। इतनी अच्छी हिंदी बोलते हैं और फिर भी आपने सर पहले हिंदी में अपनी बातें नहीं रखे सर, धन्यवाद आपको। मैं धन्यवाद देता हूं जो श्री मनोज कुमार जी, जो Jahanabad के एसडीओ हैं, जिन्होंने समय देकर के इस आयोजन को सारी व्यवस्था का निरीक्षण आपने किया और सफल बनाया, आपको धन्यवाद देते हुए अब मैं आवाज़ देता हूं डीडीसी साहब को धन्यवाद ज्ञापन के लिए और सभी लोगों को यह सूचना देता हूं कि रैली निकलने जा रही है। माननीय सांसद महोदय जिलाधिकारी की उपस्थिति में रैली को झंडी दिखाएंगे और हम सभी लोग वाणावर गुफा की ओर चलेंगे। जो लोग चलने में सक्षम लोग हैं वे लोग जरूर हमारे साथ चलें और अपने उस गौरवशाली अतीत से परिचित हों।
WonderCaves Forts and Caves Festival of India इस कार्यक्रम में डायरेक्टर साहब को मैं धन्यवाद देता हूँ। डिप्टी डायरेक्टर उनके एडिशनल डायरेक्टर साहब जिन्होंने यहाँ पर इतना समय दिया और इस कार्यक्रम को सफल बनाया, मैं उन्हें भी धन्यवाद देना चाहता हूँ कि आपके ही, आपकी पहल से और आपके परिश्रम से यह कार्यक्रम आकार ले सका है। मैं यहाँ पर द्विवेदी जी को, आशुतोषानंद द्विवेदी जी को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ, उनको अप्रिशिएट करना चाहता हूँ कि आपने बहुत ही अच्छा काम किया है बराबर के संबंध में। और बराबर की गुफाएं ऐसी हैं जिनके बारे में चर्चाएं तो पहले से होती रही हैं, बहुत पहले से चर्चाएं होती रही हैं, लोग पढ़ते लिखते रहे हैं उसके बारे में, लेकिन गहन अध्ययन और उसके बारे में एक सार्थक विमर्श की जो आपने शुरुआत की है वो काबिल तारीफ है। और आप बाणावर महोत्सव में भी यहाँ पर आए थे, इस कार्यक्रम में भी आप यहाँ पर उपस्थित हुए हैं और आपने इसको परिचर्चा का एक केंद्र बनाया है। तो इसके लिए मैं जिला प्रशासन की तरफ से आपको विशेष धन्यवाद देना चाहता हूँ कि आप इस तरह इस प्रकार के कार्यक्रम भविष्य में भी करते रहें और इसी प्रकार से बाणावर की जो वास्तविक महत्ता है वो पूरी दुनिया के सामने आ सके। मैं आपको बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ। यहाँ पर उपस्थित अनुमंडल पदाधिकारी को धन्यवाद देना चाहता हूँ, पंकज, डायरेक्टर DRDA सृष्टि, सभी आप लोगों ने काफ़ी मेहनत की। जिला पदाधिकारी महोदय के दिशा निर्देश में आपने जो मेहनत करके इस कार्यक्रम को सफल बनाया उसके लिए आप सभी प्रशंसा के पात्र हैं। और मैं पुनः माननीय सांसद महोदय को धन्यवाद देकर के इस कार्यक्रम की समाप्ति का अनुरोध करना चाहता हूँ। धन्यवाद सर।
बहुत बहुत धन्यवाद। अब एक छोटी सी सूचना है, अभी एक हेरिटेज रैली निकलने जा रही है और उसको हरी झंडी दिखाने के लिए मैं अपने मंचासीन अतिथियों से अनुरोध करूंगा, खास तौर पर एमपी साहब, डीएम साहब से। और इस रैली की विशेषता देख लीजिए, यह एक प्रकार से एक शिव की बारात भी निकलने जा रही है। आप देखिए कि जो हमारे नौ राज्यों से जो कलाकार यहाँ आए हुए हैं वो शिव का वेश धारण किए हुए हैं और जो भी शिव के साथी होते हैं, सहचर होते हैं, उनका वस्त्र विन्यास है उनका, और आगे आगे बैंड पार्टी है। आप सभी लोग जवान हैं, उनके प्रति भी मैं हृदय से आभार प्रकट करता हूं और सभी लोगों से आग्रह है कि रैली का नेतृत्व करें।
देखेंगे झंडा जिनके भी हाथ में हो।